तो स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel comic starer पे और आज हम शुरू करने जा रहे हैं fauladi singh की कॉमिक्स। fauladi singh aur Hajmola का भाग दूसरा। तो फिर चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। भूख लग रही है, ये छोटे छोटे जीव मेरी भूख नहीं मिटा सकते। वो हाँ, वह जीव पर्याप्त होगा आज के लंच में। वेल मछली को ज़्यादा बोचा हाजमोला ने। आज तुझे हजम करूंगा। वेल को शायद गुस्सा आ गया, पूंछ का तेज वार किया उसने। उफ, बड़ी चालाक है तू। डर, लेकिन हाजमोला से ज़्यादा नहीं। वेल के जबड़ों को चीरता चला गया हाजमोला, फिर पेट भरने लगा। इतना खराब स्वाद, पेट तो भरना ही होगा। अब थोड़ा ऊपर का जायजा ले लूं, नई जगह की जानकारी आवश्यक है। ये सामने क्या है? कोई स्वादिष्ट भोजन भी हो सकता है। हाजमोला जहाज को घूर रहा था। पास आ रहा है मेरा निवाला बनने। जहाज ज्यों ही नज़दीक आया, हाजमोला हरकत में आ गया। जहाज को क्या हुआ? जहाज को क्या हुआ? जहाज में हड़कंप मच गया। हमारा जहाज उलट रहा है। मानव, आहा, आज इन्हीं का भोजन। अब भूख शांत हुई, चलूं, नींद आ रही है। फौलाद लंबू इस बार भ्रमण को निकले तो उछल पड़े। पानी में खून? वो देखो, वेल मछली का अधखाया शरीर और ये सैकड़ों की तादाद में मृत जलजीव। अपने आप नहीं मरे हैं ये। एकाएक लंबू चीख उठा, उधर देखो फौलाद। ओ जहाज दुर्घटनाग्रस्त। फौलाद, इस आदमी के शरीर को देखो, किसी ने पैने दांत से अधेड़ा है इसे, उधेड़ा है इसे। किसी राक्षस का काम लगता है। पहले ऐसी घटना कभी नहीं हुई यहाँ। अंतरिक्ष से जरूर कोई खतरे वाली चीज़ गिरी है यहाँ। खतरे वाली चीज़, जीवित, चलती फिरती। फिर तलहटी आ गई। अब कहाँ खोजें? उस तरफ चलो फौलाद, विचित्र सी आवाज़ें आ रही है वहाँ से। गुफा से खर्राटों का शोर। ये ये जलजीव तो निश्चिंत ही नहीं है फौलाद, दूसरे ग्रह का प्राणी लगता है। तभी नींद खुल गई हाजमोला की। गुर्र, तुमने मेरी नींद में खलल डाला, हाजमोला नहीं छोड़ेगा तुम्हें। हाजमोला ये तो बोलना भी जानता है और ठोकना भी। उफ, बहुत शक्तिशाली है। मैं इसका इंटरव्यू लेता हूँ लंबू। हाजमोला, तुम इस ग्रह के प्राणी नहीं लगते। मैं फुटांग ग्रह का प्राणी हूँ और तुम सब मेरे दुश्मन हो। रास्ता छोड़ दो मेरा। ठाक! आह! हाजमोला तुम्हें यहाँ खून खराबा नहीं करने देगा फौलाद।
हाजमोला यहाँ अपनी मर्ज़ी से नहीं आया, उसे फेंका गया है। वह बदला लेगा सबसे। फौलाद खतरे में। वाटर गन कहाँ है मेरी? लंबू ने फायर किया। चुम! लेकिन जिस पर मिसाइलें और बम बेअसर रहे हो, वाटर गन बेचारी क्या कर सकती थी? छपाक! तूने मुझ पर गोली चलाई? पिद्दी! लंबू की ओर झपटा दानव हाजमोला। मैं तुझे छोड़ूँगा नहीं। मैं भी कब छोड़ने वाला हूँ तुम्हें। पनडुब्बी से गैस का तेज प्रवाह छोड़ा लंबू ने। शुम! हाजमोला संभल नहीं सका। फौलाद, आ जाओ, इससे खाली हाथ मुकाबला कठिन है। फौलाद पनडुब्बी में बैठ पाता, इसके पहले ही हाजमोला ने रास्ता रोक लिया उसका। तू ज़िंदा है अभी तक? अब मरेगा हाजमोला के हाथों। अपने को तीस मार खा मत समझ हाजमोला। तेरे जैसे न जाने कितने हाजमोला अब तक हजम कर चुका है फौलाद, बिना डकार लिए। ये भी कम शक्तिशाली नहीं है। लंबू भी हाजमोला के खात्मे की तिड़कम में लगा था, तिकड़म में लगा था। इस पर गोलियाँ तो बेअसर है, कैसे मारूं? हाँ, यह ठीक होगा। लंबू ने पनडुब्बी को पूरी गति से चलाया। परिणाम स्वरूप वह तेज़ी से हाजमोला से टकराई। हाजमोला बड़ी गति से गुफा में फिकता चला गया। इस गुफा को बंद करना होगा फौलाद, वो सामने वाली चट्टान से। हाँ, अब ठीक है। जल्द ही दोनों डॉक्टर जॉन को घटना बता रहे थे। अंकल, वह फुटांग ग्रह का प्राणी है, हाजमोला। किसी ने उसे पृथ्वी पर फेंका है। फुटांग ग्रह तो लुटेरा ग्रह है फौलाद लंबू, वह किसी का मित्र नहीं। लेकिन अंकल, हाजमोला के बारे में फुटांग से ही ज़्यादा जानकारी हासिल हो सकती है। अंतरिक्ष से कांटेक्ट करो लंबू। राइट। जल्दी अंतरिक्ष लाइन पर था। अंतरिक्षक, फुटांग ग्रह से हाजमोला को पृथ्वी पर किसने फेंका, तुम्हें जानकारी है? हाजमोला के नेतृत्व में फुटांग की सेना सुमाल ग्रह का कीमती रसायन लूटने गई थी। वहाँ से उसे फेंका गया तो वह समुद्र में आ गिरा, समुद्र में जा गिरा। रसायन में नहाने के कारण वह परम शक्तिशाली हो गया है। उसकी मौत कठिन है। ओ नो! जब तक उस रसायन का विपरीत रसायन नहीं मिलता, उसका मरना असंभव है। विपरीत रसायन मिलेगा कहाँ अंतरिक्षक? सुमाल ग्रह के वैज्ञानिक झांग के पास। वैज्ञानिक झांग एकाएक खुशी से उछल पड़ा। मिल गया, मिल गया। क्या मिल गया झांग? विपरीत रसायन। आइए मेरे साथ। ये चूहा देखिए सम्राट, रसायन में नहलाने से ये इतना विशाल काय हो गया जैसे हाजमोला हुआ था। हाँ, और अब मैं इसे विपरीत रसायन का इंजेक्शन लगाता हूँ। देखिए इंजेक्शन का प्रभाव। अब कोई खतरा नहीं। रसायन में कोई अगर डूब भी गया तो हमारे लिए मुसीबत नहीं बन सकेगा। Central laboratory.
रसायन में नहाने के सॉरी। इधर पृथ्वी पर हाजमोला अब भी मुसीबत बना हुआ था। घर घर हाजमोला को ज़्यादा देर तक नहीं रोक सकोगे तुम। अब कहर ढहाएगा हाजमोला। बाक! गुस्से में ज्वालामुखी बना ऊपर को तैरता चला गया हाजमोला। यहाँ तो कोई नहीं, शिकार कहाँ मिलेगा? वो वहाँ किनारे पर। हाजमोला को देख चित्कार कर उठे लोग, राक्षस भागो! भागते कहाँ हो, हाजमोला सबकी हजामत बनाएगा। पानी की एक विशाल टंकी को एक ही घुसे में अंडे की तरह चटका दिया हाजमोला ने। किसी ने डॉक्टर जॉन को खबर कर दी, फौलाद, हाजमोला शहर में उपद्रव मचा रहा है। ओ, चट्टान उसे नहीं रोक सकी। फौलाद, लंबू, मैंने झांग और सम्राट सोमालिया से बात कर ली है। वे विपरीत रसायन देने को राजी भी हो गए हैं। ओके अंकल, हम सुमाल ग्रह को रवाना होते हैं। तब तक मैं हाजमोला को रोकने की कोशिश करता हूँ। हाजमोला बेइंतहा गुस्से से गरज रहा था। फौलाद, लंबू को मैं पाताल में भी नहीं छोड़ूंगा। उन्होंने मुझे गुफा में बंद किया। ओ, इसे बेहोशी के पिनों से रोकता हूँ। एक पल के लिए लड़खड़ाया हाजमोला, लेकिन फिर तेजी से जॉन की ओर झपटा। तू रोकेगा मुझे? डॉक्टर जॉन ने उधर गे, से गैस छोड़ी। ये गैस तुझे निष्क्रिय करे। पूरी तरह लड़खड़ा उठा हाजमोला। आह, यह कैसी कमजोरी है? इस बूढ़े के पास बहुत घातक हथियार है, इसे जल्दी रोकना होगा। आह, एक और प्रहार, अब नहीं छोड़ूंगा तुम्हें। ले मर। डॉक्टर जॉन को निहत्था कर दिया हाजमोला ने। अब कौन बचाएगा तुझे, बड़ा नौटंकी कर रहा था। लेकिन इससे पहले कि हाजमोला ट्रिगर दबा पाता, एक इंजेक्शन आ घुसा उसकी बा, वह भा में। खच! आ! फिर देखते ही देखते आकार घटता चला गया हाजमोला का। ये ये क्या हुआ? फौलाद लंबू सुमाल ग्रह से लौट आए थे। ये विपरीत रसायन का चमत्कार है हाजमोला, अब तू मच्छर जितना ताकतवर रह गया है। फिर लंबू के एक ही वार से चारों खाने चित्त हो जाएंगे हाजमोला। आह! इसे प्रयोगशाला ले चलो फौलाद। ओके। प्रयोगशाला में मैंने इसका ब्रेन वॉश कर दिया है। अब यह एक अच्छे सेवक की तरह हमारे साथ रहेगा। फुटांग ग्रह पर इसने काफ़ी भटरगश्ती की, यहाँ मेहनत करेगा तो आदमी बन जाएगा। अंकल, सुमाल ग्रह के सम्राट सोमालिया ने भी अपने अपराधी हाजमोला की मांग की थी। उन्होंने विपरीत रसायन इसी शर्त पर दिया था कि हाजमोला को उनके हवाले कर देंगे। ओ, फिर तो हमें वादा निभाना होगा। यह स्वयंचलित यान इसे सुमाल ग्रह ले जाएगा। फौलाद के रिमोट दबाते ही यान चल पड़ा। फौलाद कभी कभी अच्छे नए आविष्कार ही नुकसानदेह बन जाते हैं। सच अंकल, जैसे सुमाल ग्रह के सदुपयोगी रसायन ने हाजमोला का राक्षस हाजमोला को राक्षस बना दिया। समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं और मिलते हैं किसी अगली कॉमिक में। तब तक के लिए गुड बाय।